अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, welcome to my channel urdu novel world. अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें। शुक्रिया। चलिए novel शुरू करते हैं। novel का नाम है सफ़र। वो भागते भागते एक वीराने में आ गई थी। वो थक चुकी थी इन सब से भाग भाग के। वो रुक के अपने माजी के बारे में सोचने लगी, किया किया नहीं सह इसने, क्या वो भी कभी खुश हो पाएगी। आज पलवशा की सालगिरह थी, सब तैयारियों में लगे हुए थे। घर में हंगामा मचा हुआ था, बच्चे उधर से उधर शोर मचाते हुए घूम रहे थे। अरे चुप होके बैठो सब, पलवशा की दादी ने सारे बच्चों को जोर से डांटा। सब खामोश हो गए क्योंकि वो जानते थे ये दादी की इबादत का वक्त था। इफ्तिखार साहिब और रजिया बेगम पलवशा की दादी के दो बेटे थे, अमार और हारिस। बड़े बेटे हारिस की शादी अलीना से हुई थी और अमार की आलिया से। दोनों बेटों ने अपनी पसंद से शादी की थी। हारिस और अलीना के दो बच्चे थे, बड़ा बेटा हमजा और छोटी बेटी निदा। अमार और आलिया के तीन बच्चे थे, बड़ी बेटी सहीफा, फिर बेटा इस्म और सबसे छोटी पलवशा। दोनों भाइयों में बहुत मोहब्बत थी। इसी तरह दोनों भाभियां भी एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करती थी। पलवशा और निदा हम उम्र थे, इसलिए दोनों बेस्ट फ्रेंड्स थीं। इस्म निदा से दो साल बड़ा था और यूनिवर्सिटी के आखिरी साल में था। पलवशा अपने घर में सबकी लाडली थी, बड़े पापा से लेकर हर कोई इससे बहुत मोहब्बत करता था और दादी की बहुत ज्यादा लाडली थी। पलवशा कमरे में परेशान टहल रही थी। निदा कमरे में आई तो उसे परेशान देख के पूछने लगी, तुम क्यों परेशान हो? आज तुम्हारी सालगिरह है और तुम ऐसे फिर रही हो। यार निदा, वो अभी भी मुझसे नफरत करते होंगे, पलवशा ने निदा से कहा। कौन? तुम जानती हो मैं किसकी बात कर रही हूं। वो अच्छा हमजा भाई। हाँ ना, बुद्धू इंसान पूरे पांच साल बाद आ रहे हैं। अच्छा ना, जब आएंगे तब देख लेना, अभी जल्दी से तैयार हो जा के मेहमान आने वाले हैं। हाँ जा रही हूं। हमजा पलवशा से नफरत करता था क्योंकि उसे लगता था पलवशा के पैदा होने के बाद इसकी कोई वैल्यू नहीं रही। वो बचपन से पलवशा से चिढ़ता था, जबकि पलवशा इसे हमेशा अपना बड़ा भाई समझती थी। इसे हमजा के चिढ़ने की वजह समझ नहीं आती थी। वक्त गुजरता गया। पलवशा की बड़ी बहन सहीफा की शादी के बाद हमजा ने बाहर जाकर पढ़ने की जिद की। सब ने इजाजत दे दी, लेकिन एक शर्त पर कि वो निकाह करके जाए। वो मान गया, लेकिन जब उसे पता चला कि घर वाले इसका निकाह पलवशा से करवाना चाह रहे हैं तो इसने अपने पापा से बात करने का फैसला किया। वो अपने पापा के पास गया और कहा कि मैं पलवशा से निकाह नहीं कर सकता। क्यों, क्या बुराई है पलवशा में? हमजा के पापा ने पूछा। बस अब किसी से भी करवा दें पर पलवशा नहीं। मगर क्यों? मुझे नहीं पसंद वो। देखो हमजा, वो बहुत अच्छी लड़की है, निकाह के बाद पसंद आ जाएगी।
बस मुझे इससे नहीं करनी, मतलब नहीं करनी। बस बहुत हुआ, तुम्हें बाहर जाना है तो पलवशा से निकाह करना होगा। पर पापा, बस और बहस नहीं। अगले दिन इसने कुछ सोच के रजामंदी दे दी और हमजा और पलवशा का निकाह हो गया और हमजा बाहर चला गया। आज वो पूरे पांच साल बाद वापस आ रहा था पलवशा की सालगिरह पर। पलवशा बहुत परेशान थी क्योंकि उसे इसकी नफरत का अंदाज़ा हो गया था और वो ये सोच के परेशान थी कि अब क्या होगा, अभी भी वो ऐसे ही नफरत करता होगा। सारे मेहमान आ चुके थे। पलवशा अपना केक कट करने वाली थी ही के दरवाजे खिलने की आवाज आई। सब ने दरवाजे की तरफ देखा तो हमजा खड़ा था। तुम तो हमेशा के लिए पाकिस्तान छोड़कर आए थे, अब वापस क्यों जा रहे हो? बर्क की बीवी ने हमजा से पूछा। एक अधूरा काम पूरा करना है, हमजा ने कहा। कौन सा अधूरा काम? अदील ने पूछा। बस वापस आके ही बताऊंगा। बर्क को पत्ता है तो जा रहा है, अदील ने पूछा। नहीं, वो काल नहीं उठा रहा, आए तो बता देना। क्या मतलब, कब है तेरी फ्लाइट? अदील ने पूछा। तीन घंटे बाद। और तो अब बता रहा है। अच्छा छोड़ो सब कुछ, तुम वहां पहुंचते ही इत्तला दे देना और घर में सबको सलाम कहना, बर्क की बीवी ने कहा। अच्छा चलो मैं निकलता हूं, अपना ख्याल रखना, जल्द मुलाकात होगी, अल्लाह हाफिज। हमजा के तुर्की आने के बाद इधर दो ही दोस्त बने थे, बर्क और अदील। बर्क तुर्की का ही था और अदील पाकिस्तान से था, लेकिन अब तुर्की में रहता था। तीनों में बहुत गहरी दोस्ती थी। बर्क की शादी नूर कौसर से हुई थी और वो भी बहुत अच्छी आदत की थी। हमजा के निकाह की बात अभी कौसर को नहीं पता थी। हमजा ने तुर्की में हाल में ही अदील के साथ मिलकर अपना बिजनेस शुरू किया था और बर्क अपने खानदानी बिजनेस का मालिक था और कई दफ़ उसे दूसरे ममालिक में जाना पड़ता था। अभी भी वो ऑस्ट्रेलिया गया हुआ था। हमजा को अचानक यहां देख के सब हैरान हो गए क्योंकि इसने रात दो बजे आने का बताया था। हमजा बेटा तुम आ गए, हमजा के बाबा ने इसे गिले लगाते हुए बोला। जी बस अब लोगों को सरप्राइज देना था, हमजा ने पलवशा की तरफ देखते हुए बोला। पलवशा जो कि पहले ही हमजा को देख रही थी, इसके इस तरह देखने से घबरा गई। इधर आओ तुम, तमेरी कान खींचने हैं, कितना तरपाया अपनी माँ को, वहां जाके भूल ही गए, हमजा की मामा ने इसे प्यार करते हुए कहा। अब आ गया हूं ना, अब कहीं नहीं जावेगा, हमजा ने मुस्कुराते हुए कहा। अपने चाचू से नहीं मिलोगे, अमार साहिब ने उसे गिले लगाते हुए कहा। ऐसा कैसे हो सकता है, अब से ना मिलो। चलो अब पलवशा केक काटो, अब तो हमजा भी आ गया है, अलीना बेगम ने कहा।
जी। पलवशा सिर्फ इतना ही बोल सकी। अरे हमजा बेटा, अब यहाँ आके पलवशा के साथ खड़े हो, पलवशा की मामा ने हमजा से कहा। जी चाची। पलवशा जो पहले ही घबराई हुई थी, हमजा के साथ खड़े होने से मजीद घबरा गई। पलवशा केक काटो, निदा ने कहा। हाँ काट रही हूं। फिर पलवशा ने केक कट किया और सब ने इसे मुबारक और तहाइफ दिए। सब मेहमान जा चुके थे। पलवशा बहुत थक चुकी थी। वो अभी अपने कमरे में निदा के साथ तोहफे खोल रही थी कि इसके कमरे के दरवाजे पे दस्तक हुई और हमजा इसके कमरे में आया। हमजा को इस वक्त पलवशा देख के हैरान हो गई। भाई अपने निदा ने कहा। क्यों नहीं आ सकता? हमजा ने कहा। नहीं, मेरा ये मतलब नहीं था, मैं सिर्फ ये तोहफा पलवशा को देने आया था, हमजा ने पलवशा को देखते हुए बोला। जी। पलवशा मजीद हैरान हो गई। पलवशा खोल के बताना कैसा लगा, और हाँ निदा मेरे लिए चाय बना के कमरे में ला दो, हमजा ने निदा से कहा। जी भाई। अगली सालगिरह तुम्हारी और स्पेशल होगी, हमजा दिल में सोचते हुए मुस्कुराते हुए कमरे से निकल गया। हमजा के जाने के बाद पलवशा ने हमजा का दिया हुआ तोहफा डरते डरते खोला। पलवशा ने जब तोहफा खोला तो हैरानी से इसका मुंह खुल गया। क्या हमजा पाकिस्तान चला गया? बर्क ने हैरानी से अदील से पूछा। अगले दिन बर्क तुर्की आ गया था। हाँ, कह रहा था एक अधूरा काम पूरा करना है, अदील ने जवाब दिया। कहीं हमजा, बर्क ने कहा। मुझे भी यही डर लग रहा है कि ये वो न कर दे जो उसने कहा था, अदील ने कहा। अल्लाह खैर करे, हाँ, अदील ने कुछ सोचते हुए कहा। पलवशा ने जब तोहफा खोला तो इसका मुंह खुल गया। इसमें एक बहुत ही खूबसूरत डामंद रंग थी। इसे समझ नहीं आ रहा था हमजा ने इसे ये क्यों दी है। वो यही सोच रही थी कि निदा कमरे में दाखिल हुई। उफ पलवशा, मुझे कब से इतनी बेचैनी हो रही है, जल्दी जल्दी भाई को चाय से के आई हूं, अब जल्दी से देखो क्या दिया है भाई ने। निदा ने पलंग पे बैठते ही बोलना शुरू कर दिया। अल्लाह अल्लाह, आराम से ये देखो, पलवशा ने बोला। वाह यार, कितनी खूबसूरत रंग है ये, माशाअल्लाह, निदा ने रंग को देखते हुए कहा। हाँ बहुत खूबसूरत है, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा क्यों दी है। उफ, तुम्हारी सालगिरह थी इसलिए दी ना, लेकिन इतना कीमती तोहफा। उफ भाई, तुम बीवी हो भाई की, उनकी मर्जी जो भी दी, लेकिन उफ चुप करो, तुम कितना सोचती हो, निदा ने पलवशा को डांटे हुए बोला। पलवशा चुप तो हो गई, लेकिन अभी भी वो सोच रही थी। अगले दिन पलवशा लान में बैठ के नावल पढ़ थी कि इतने में हमजा इसके पास आके बैठ गया और हाथ से नावल छीन लिया। पलवशा समझी निदा होगी, वो अभी कुछ बोलने ही लगी थी, लेकिन हमजा को देख के चुप हो गई।
तुम चुप क्यों हो गई बोलो, हमजा ने पलवशा से कह। नहीं मैं समझी निदा होगी। तो अगर निदा होती तो तुम क्या करती, हमजा ने दिलचस्पी लेते हुए पूछा। पलवशा खामोश रही। अच्छा छोड़ो, ये बताओ तुम्हारी पढ़ाई कब मुकम्मल हो रही है, हमजा ने पलवशा से पूछा। वो तो हो गई। हैन में गया था तब तो तुम्हारा यूनिवर्सिटी में दाखिला नहीं हुआ था। अब शाहिद भूल रहे हैं, आप पांच साल बाद आए हैं। तुमने पूरा हिसाब रखा हुआ है, लगता है याद करती थी मुझे। नहीं मेरा ये मतलब नहीं था। तो मतलब तुम मुझे याद नहीं करती थी, हमजा जान बोझ के उसे कंफ्यूज कर रहा था। नहीं ऐसा नहीं है, पलवशा ने घबराते हुए जवाब दिया। तो फिर कैसा है? जी पलवशा बहुत ज्यादा घबरा रही थी। अच्छा चलो मेरे साथ बहुत जरूरी बात करनी है, हमजा ने पलवशा का हाथ पकड़ते हुए कहा। लेकिन उम्मी। पलवशा बोलने ही वाली थी कि हमजा ने बीच में रोक दिया। मैंने इजाजत ले ली है, वैसे नहीं भी लेता तो कोई कुछ नहीं कहता, आखिर बीवी हो मेरी। पलवशा सिर्फ हैरानी से इसकी बातें सुन रही थी और अपने हाथ को देख रही थी जो हमजा ने पकड़ा हुआ था। हमजा पलवशा के लिए दरवाज़ा खोल के उसे बिठाया और खुद आके ड्राइविंग सीट पर बैठ गया और गाड़ी स्टार्ट कर दी। पलवशा खामोश बैठी हुई अपने हाथ को देख रही थी जो हमजा ने पहले पकड़ा हुआ था। हमजा ये सब नोट कर रहा था। हमजा ने गाड़ी एक वीराने में जाके रोक दी। गाड़ी रुकने पर पलवशा ने हमजा की तरफ देखा। देखो पलवशा, मैं बहुत जरूरी बात कहने वाला हूं, हमजा पलवशा को देखते हुए कहा। जी के पलवशा में अदील मोबाइल इस्तेमाल करते हुए कैफे से निकल रहा था। इसका पूरा ध्यान मोबाइल में था। अचानक इसकी किसी से टक्कर हुई। अंधे हो क्या, अकिस्सा ने चिल्लाते हुए बोला। इसकी सारी किताबें गिर गई थीं। अदील ने जब अकिस्सा को देखा तो देखता ही रह गया, वो इसे देखता ही जा रहा था। ओ हेलो मिस्टर, कितने बेशर्म हो तुम, पहले मेरा नुकसान कर दिया, अब मुसलसल देखे जा रहे हो, अकिस्सा ने अदील से कहा। मैं आपके नुकसान के लिए माजरत चाहता हूं, अदील ने मुस्कुराते हुए अकिस्सा से कहा। वो नहीं। अकिस्सा उसे मुंह चढ़ाकर आगे बढ़ गई। जी के पलवशा, मैं तुम्हें अब बस अपने साथ रुखसत करके ले जाना चाहता हूं। तुर्की मुझे से अब ऐसे नहीं रहा जाता, मुझे तुम्हारा एहसास हो गया है, मैंने तुम्हें बहुत गलत समझा, इसलिए मैंने तुम्हें रंग दी, हमजा ने पलवशा का हाथ पकड़ते हुए बोला। पलवशा हैरानी से बस हमजा को देखे जा रही थी। पलवशा कुछ तो बोलो। अच्छा एक बात पूछूं? जी पूछें। तुम मुझे पसंद करती हो? पलवशा ने सिर्फ हाँ में गर्दन हिलाई। हमजा ने गाड़ी स्टार्ट कर दी और कुछ सोच के मुस्कुराने लगा। अदील जब से घर आया था मुसलसल अकिस्सा के बारे में सोच रहा था। अकिस्सा के जाने के बाद उसे इसका यूनिवर्सिटी का कार्ड गिरा हुआ मिला था जिसे इसने अपने पास रख लिया था ताकि वापस कर सके।
सोच रहा है कब से? बर्क ने उसे मुसलसल सोचता देख के पूछा। यार आज एक लड़की से टुकर हो गई थी कैफे में, बस इसी का चेहरा सामने आ रहा है बार बार। कहीं तो उसके इश्क में मुब्तला तो नहीं हो गया? बर्क ने हंसते हुए कहा। मुझे भी यही लग रहा है यार, इसकी ठोड़ी पे जो बड़ा सा तुल था ना, इसका मैं दीवाना हो गया हूं। ओए तुझे बुखार तो नहीं हो गया? बहकी बहकी बातें कर रहा है। वो सब छोड़कर इसकी यूनिवर्सिटी जाना है, साथ चलना। इसका कार्ड गिर गया था, वापस देना है, इसी बहाने दीदार हो जाएगा। अच्छा भाई सही है, चलेंगे। मैं जरा हमजा को भी तेरे करतूत बताओ है। ओए अभी नहीं, जब आएगा तब बता देना। चल ठीक है, बर्क ने हंसते हुए कहा। घर आकर पलवशा कमरे में चली गई थी और हमजा ने घर में रुखसती की बात कर ली थी। सब घर वाले भी यही चाहते थे, तो दो हफ्ते बाद की तारीख तय कर ली गई। पलवशा का तो शर्म से बुरा हाल था, फिर निदा भी उसे बार बार छीरतती रहती थी। एक रात में पलवशा टेरेस पे खड़ी थी कि पीछे से हमजा आ गया। पलवशा वहां से शर्मा के जाने लगी कि हमजा ने इसे रोक दिया। पलवशा, तुमने मुझे बताया नहीं कि तुम्हें मेरा तोहफा कैसा लगा था। जी हाँ, बताओ ना कैसा लगा था तुम्हें? अच्छा था। सिर्फ अच्छा? हमजा उसे जानबूझ के तंग कर रहा था। नहीं, मेरा ये मतलब निदा। पलवशा वहां से भाग गई और हमजा हंसने लगा। आ गए अब कौसर ने बर्क को घर में दाखिल होते हुए देख के बोला। जी आगे, अबरक मुस्कुराते हुए जवाब दिया। इतना लेट क्यों कर देते हैं, कब से इंतजार कर रही थी आपका, कौसर ने नाराजगी जाहिर करते हुए कहा। अरे अब नाराज क्यों हो रही हैं, आइंदा नहीं होगा, बर्क ने कान पकड़ते हुए बोला। अच्छा अब फ्रेश हो जाए, मैं खाना लगाती हूं, कौसर मुस्कुराते हुए किचन में चली गई। बर्क कौसर के मामले में ऐसा ही था, उसकी छोटी सी भी नाराजगी बर्दाश्त नहीं करता था और उसकी हर बात मानता था। दोनों की शादी तो वालिदैन की मर्जी से हुई थी, लेकिन शादी के बाद दोनों में बहुत मोहब्बत हो गई थी। अगले दिन अदील बर्क के साथ अकिस्सा की यूनिवर्सिटी गया। इसे ज्यादा मेहनत नहीं लगी। अकिस्सा इसे थोड़ी देर में ही नजर आ गई। वो कुछ परेशान नजर आ रही थी। अदील इसके पास चला आया। अकिस्सा, अदील ने अकिस्सा को आवाज दी। अकिस्सा ने आवाज पे पीछे मुड़कर देखा तो अदील को देख के हैरान हो गई। आप? पलवशा को मायो बिठा दिया गया था। रिश्तेदार भी आना शुरू हो गए थे। घर में सब बहुत खुश थे। पलवशा की बहन भी अपने बच्चों के साथ रुकने आ गई थी। दो दिन बाद पलवशा और हमजा की बारात का फंक्शन था। पलवशा के बारात और वलीमे के कपड़े आ गए थे, वो उन्हें ही चेक कर रही थी। निदा बहुत खुश थी। इसके भाई और बेस्ट फ्रेंड की शादी थी। इसे समझ ही नहीं आ रहा था किस तरफ से आए। कभी दिल चाहता बारात के साथ, कभी सोचती पलवशा की तरफ से। वो इसी सोच में जा रही थी कि इसने इसे आवाज दी। जी, निदा ने जवाब दिया। वो एक कप चाय बना दो, सर में दर्द हो गया काम कर करके। ठीक है, बना देती हूं। इस मुस्करा के अपने कमरे में चला गया।
अक्सा अदील को वहां देख के बहुत हैरान थी। आप नहीं, मेरा मतलब तुम यहां कैसे? वो आपका कल कार्ड गिर गया था, वो वापस देने आया था, अदील ने इसे देखते हुए कहा। वो शुक्रिया, अक्सा ने मुस्कुराते हुए कहा। आप परेशान लग रही थी कुछ? जी बस इसी वजह से कार्ड नहीं मिल रहा था। अब परेशान ना हूं, मैं आपको परेशान नहीं रहने दूंगा। जी कुछ नहीं, खैर मेरा नाम अदील है और ये मेरा दोस्त बर्क। बर्क जो कब से खामोश खड़ा था अचानक तारुफ पर घबरा गया। अक्सा ने बर्क को सलाम किया। अब तो चली, मुलाकात होती रहेगी। जी जरूर, मैं लेट हो रही हूं, मैं चलती हूं। चली, ओके, अल्लाह हाफिज। पलवशा रात में पानी पीने के लिए किचन में आई, लेकिन इसके हाथ की मेहंदी अभी तक नहीं सूखी थी। वो सोच रही थी क्या करे, निदा को जगाना मुनासिब नहीं लग रहा था इसे। वो यही सोच रही थी कि किचन में हमजा दाखिल हुआ। पलवशा को इस वक्त किचन में देख के हमजा हैरान हो गया। वो मायूं के जोड़े में बहुत प्यारी लग रही थी और उसकी मेहंदी भी खूबसूरत लग रही थी। तुम इस वक्त यहाँ? जी पानी पीने आई थी। पी लिया। पलवशा ने अपने हाथ की तरफ इशारा किया। वो तो ये बात है, मैं निदा को बुला लेती हूं। नहीं रहने दो, अभी किया सिर्फ पानी के लिए उठोगी, मैं पिला देता हूं। पलवशा चुप हो गई। हमस ने पानी भर के पलवशा को पिलाया। एक बात पूछूं अब से? पलवशा ने हमजा से कहा। हां पूछो। आप? अक्सा तुर्की की ही रहने वाली थी। वो अपने घर में सबसे बड़ी थी और बाकी बहन भाई की जमींदारी इसने उठा ली थी। वो दस साल की थी जब इसके बाबा इसकी मामा को छोड़कर चले गए थे। उन्होंने दूसरी शादी कर ली थी। अक्सा ने अपना स्कूल खत्म करते ही काम शुरू कर दिया था। अभी वो यूनिवर्सिटी में पढ़ भी रही थी scholarship पे, और साथ साथ शाम में एक कैफे में काम करती थी। वो ज़हीन होने के साथ साथ खूबसूरत भी थी। इसकी आंखें बहुत खूबसूरत थी। इसी ठोड़ी पे एक बड़ा सा तुल था जो उसे बहुत नापसंद था, लेकिन बाकी सबको वो बहुत खूबसूरत लगता था। हाँ पूछो। आप अभी भी मुझसे नफरत तो नहीं करते? कहीं ये सब बदला लेने के लिए तो नहीं कर रहे? हमजा इसकी इस सवाल पे बहुत हैरान हो गया। तुम ऐसा क्यों सोच रही हो? अब जवाब क्यों नहीं दे रहे? नहीं पागल लड़की, ऐसा कुछ भी नहीं, तुम फालतू में सोच रही हो। जाओ जाके सो जाओ, सुबह बहुत काम है। जी सही है। पलवशा वहां से चली गई। पलवशा के जाने के बाद हमजा सोच में पड़ गया था। इसे समझ नहीं आ रहा था पलवशा ने ऐसा क्यों कहा। आज पलवशा और हमजा की बारात थी। पलवशा सुबह जल्दी ही निदा के साथ पार्लर चली गई थी। वो दोनों तैयार होके सीधा हाल में आने वाले थे। पलवशा का जोड़ा बहुत खूबसूरत लग रहा था, उस पे बहुत अच्छा काम हुआ हुआ था।
वो लोग तैयार होके हाल पहुंच चुकी थीं। कुछ देर में बारात भी आ गई थी। निदा आज पलवशा की तरफ से आई थी। बारात आने के बाद पलवशा को स्टेज पे लाया गया। हमजा पलवशा को देखे जा रहा था, वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। दोनों की जोड़ी बहुत अच्छी लग रही थी। सब इन दोनों की तारीफ कर रहे थे। अक्सा घर आके न चाहते हुए भी अदील के बारे में सोच रही थी। अदील का मुस्कुराता हुआ चेहरा बार बार इसके दिमाग में आ रहा था। वो कब सोचते सोचते सो गई, इसे पता नहीं चला। सुबह इसकी आंख देर से खुली। वो जल्दी जल्दी में तैयार होके यूनिवर्सिटी पहुंची तो अदील वहां पहले से ही मौजूद था। रुखसती के वक्त पलवशा इतना नहीं रोई क्योंकि कोई पराया घर नहीं था, इसी के घर में जाना था। इसे घर आकर पलवशा और हमजा की कुछ रस्में की गई और फिर निदा पलवशा को हमजा के कमरे में ले गई। पलवशा को बहुत घबराहट हो रही थी। हमजा कमरे दाखिल हुआ, पलवशा के पास गया। इस दिन का मैंने सालों से इंतजार किया है कि कब तुम मेरी होगी। और और पलवशा ने पूछा। और मैं तुमसे अपने सारे बदले लूंगा, हमजा चिल्लाते हुए बोला। जी। पलवशा बहुत हैरानी से हमजा को देख रही थी। हाँ, मैंने तुमसे शादी सिर्फ बदले के लिए की है, तुम क्या समझी मैंने तुम्हें मुआफ कर दिया। तुमसे पहले नफरत कम थी, लेकिन जब जबरदस्ती मेरा तुमसे निकाह कर दिया गया और तब तुम्हारे लिए मेरी नफरत और बढ़ गई। पूरे पांच साल इंतजार किया मैंने तुमसे बदला लेने के लिए, हमजा इससे गुस्से से कह रहा था। पलवशा बहुत डरी भी थी। अब उठो यहां से, मुझे सोना है, और हाँ ये मेरे पलंग पे बैठे हुए भी नजर आई ना तो बहुत बुरा हाल करूंगा। पलवशा जल्दी से पलंग से उतर गई। हमजा ने अचानक से इसके बाल पकड़ते हुए कहा, और हाँ ये बात घर में बताने का सोचना भी नहीं, वरना अंजाम बहुत बुरा होगा। हमजा इसे जमीन पे फेंकते हुए पलंग की तरफ बढ़ गया। पलवशा की आंखों से आंसू बहने लगे। पलवशा को हमजा के फेंकने से सर पे लकड़ी लगी थी, इसका खून निकल रहा था। हमजा गहरी नींद सो रहा था। पलवशा जमीन पे ही सो गई थी, इसने कपड़े भी तब्दील नहीं किए थे। पलवशा की आंख हमजा के उठाने से खुली। चलो उठो, कपड़े तब्दील करो, किसी को बिल्कुल भी पता नहीं चलना चाहिए, हमजा ने इससे कहा। पलवशा के फिर आंसू बहने लगे। अरे अरे अभी से हार गई, अभी तुमने तो सारी जिंदगी यूं ही गुजारनी है। और हाँ एक बात सुन लो, मेरे सामने रोना धोना नहीं करना, मुझे नहीं पसंद, अब जल्दी करो। पलवशा चुपचाप वॉशरूम चली गई। पलवशा और हमजा नीचे आए। आ गए मेरे बच्चे, अलीना बेगम ने दोनों को प्यार करते हुए कहा। हमजा और पलवशा ने सबको सलाम किया। अच्छा चलो अब नाश्ता करने के लिए आ जाओ। पलवशा बेटा ये क्या हुआ सर पे? अलीना बेगम की नजर अचानक पलवशा के सर पे पड़ी। वो पलवशा का रात में पीर अटक गया था अपने जोड़े में। पलवशा बोलने ही लगी थी, इससे पहले हमजा ने कहा, बेटा ध्यान रखा करो।
जी पलवशा सिर्फ यही बोल सकी। बाबा आज हमारी फ्लाइट ही तुर्की की, हम जा रही हैं, हमजा ने अपने बाबा से कहा। पर अभी तुम्हारा वलीमा भी नहीं हुआ, बहुत ज़रूरी काम आ गया है इसलिए जाना होगा, और पलवशा के बगैर अब नहीं रह सकता मैं। अच्छा ठीक है बेटा, जैसी तुम्हारी मर्जी। सब बातें करते करते नाश्ता कर रहे थे। पलवशा बस किसी के पूछने पे जवाब दे रही थी। अब हा हा किस्सा ने अदील से पूछा। बस आपसे मिलने का दिल चाह रहा था, कल ही तो मिले थे आप, चौबीस घंटे पहले मिले थे, अंदाजा है आपको चौबीस घंटे कितने ज्यादा होते हैं। आप पागल हैं? हाँ आपके लिए। जी क्या मतलब आपका? मतलब ये कि पलवशा निदा के साथ पैकिंग कर रही थी अपनी, वो नहीं जाना चाहती थी यहाँ से, पर वो किसी को कुछ नहीं बता सकती थी क्योंकि हमजा इस पे मुसलसल नजर रखे हुए था। वो बहुत मजबूर हो गई थी। निदा को हमजा ने बहाने से कमरे से बाहर भेजा और निदा के जाते ही पलवशा सी कहा, इस घर को जितना देखना चाहती हो, जितना वक्त गुजारना चाहती हो गुजार को, क्योंकि यहाँ अब तुम्हारी लाश ही वापस आएगी। पलवशा की आंखों से फिर आंसू निकलना शुरू हो गए। तुम्हें बोला था ना मुझे आंसू नहीं पसंद, बंद करो अपने आंसू। तभी आलिया और अलीना कमरे में दाखिल हुए। अरे पलवशा क्यों रो रही हो? अलीना ने पूछा। बस मामा जाने की वजह से उदास है, हमजा ने जवाब दिया। कोई बात नहीं बेटा, मिलने तो आते रहोगे ना, आलिया ने कहा। जी पलवशा ने कहा। पलवशा ने इसी वक्त दिल में फैसला किया, मुझे बता देना चाहिए, हमजा कुछ नहीं कर सकेगा। मामा मुझे कुछ आपको बताना है, पलवशा ने कहा। हाँ बेटा बोलो। वो पलवशा ये सोच के चुप हो गई कि सब खुश हैं, उदास हो जाएंगे। हाँ बेटा बोलो। मुझे अब लोगों की बहुत याद आएगी। दोनों ने पलवशा को गिले लगा लिया। हमजा जिसे लगा था पलवशा बोल देगी, वो अब सुकून में था कि ये कभी नहीं बोल सकेगी अब। अच्छा बेटा तुम पैकिंग कर लो, हम चलते हैं। अलीना और आलिया कही कर कमरे से चली गईं और पलवशा पैकिंग करने लगी। जी क्या मतलब? इबकालिफ किस्सा ने पूछा। मतलब ये कि कुछ नहीं, अब दोस्ती करेंगी मुझसे। जी सोच के बतोगी। इसमें क्या सोचना, शादी के लिए तो नहीं कह रहा, अदील ने हंसते हुए कहा। अच्छा सही है, कर ली अब से दोस्ती, अब मुझे जाना है, क्लास के लिए देर हो रही है। ओके अल्लाह हाफिज, फिर मुलाकात होगी। अदील अक्सा को जाते हुए देख रहा था और तब तक देखता रहा जब तक वो नजरों से ओझल नहीं हो गई। हमजा और पलवशा एयरपोर्ट के लिए निकल गए थे। आसिम उन्हें छोड़ने आया था। ठीक चार घंटे बाद वो तुर्की एयरपोर्ट पे मौजूद थे। वहां हमजा का ड्राइवर पहले ही मौजूद था।
वो लोग सीधा हमजा के घर आए थे। हमजा का अपना बंगला था, वो बहुत ही खूबसूरत और बड़ा था। सामान रखने के बाद हमजा पलवशा को कमरे में लाया। ये है मेरा कमरा, यहाँ तुम नहीं आ सकती बिल्कुल भी। ये, ये सामने वाला कमरा तुम्हारा है जो मैंने ख़ास तौर पर तुम्हारे लिए सजाया है, और मैंने मासी को काम से निकाल दिया। सारे काम तुम करोगी, और हाँ सारे काम मेरे आने से पहले हो जाने चाहिए और चीज़ें जैसी हैं वैसे ही रहनी चाहिए। हाँ एक मासी आएगी सिर्फ सफाई के लिए, इससे तुम कोई बात नहीं करोगी, वैसे भी वो तुम्हारी ज़बान की नहीं होगी। अब जाओ यहाँ से, मुझे आराम करना है। पलवशा अपने कमरे में आ गई। वो कमरा बहुत छोटा था, सिर्फ एक शीशा था और एक कंबल और तकिया, बाकी पूरे कमरा खाली था। इसने जानबूझकर पलवशा को ये कमरा दिया था क्योंकि पहले जब पलवशा को घर में अलग कमरा दिया था वो पहले हमजा का होता था, इसलिए हमजा ने बदले के लिए इसे ऐसा कमरा दिया। पलवशा चुपचाप जमीन पे कंबल ओढ़ के लेट गई और सफर की थकावट की वजह से वो सो भी गई। अक्सा यूनिवर्सिटी से निकल रही थी कि इसकी नज़र अदील पर पड़ी। अब फिर आ गए? हाँ वो तुमने नंबर नहीं दिया था अपना। आपको और कोई काम नहीं है? काम तो बहुत है पर अब दोस्त हैं हम, तो राब्ते में रहने के लिए नंबर ज़रूरी है। अक्सा ने इसे जल्दी जल्दी अपना नंबर दिया और जाने लगी क्योंकि उसे कैफे पहुंचना था। अरे कहाँ जा रही हैं आप, मैं छोड़ देता हूँ। नहीं आपका बहुत शुक्रिया, मैं चली जाऊंगी। कोई बात नहीं, मैं छोड़ दूंगा। आपको एक बार मेरी बात समझ नहीं आ रही, कहा ना मैं चली जाऊंगी खुद ही किस्सा गुस्से से कहते हुए चली गई। अदील सिर्फ देखता रह गया। उठो मोहतरमा, बहुत आराम कर लिया तुमने, हमजा ने पलवशा को उठाते हुए कहा। पलवशा घबरा के उठी तो हमजा एक मिनट के लिए इसकी आंखों में खो गया। वो बिलाशुबा बहुत खूबसूरत थी, लेकिन हमजा ने अपने आप को जल्दी से नॉर्मल किया। जल्दी से खाना बनो, मुझे भूख लग रही है और थोड़ी देर बाद मेरी दोस्त भी आ रही है, वो भी खाना खाएगी, सही से बनाना। हमजा की कोई दवात नहीं आ रही थी, वो सिर्फ पलवशा को चिढ़ाने के लिए बोल रहा था। पलवशा उठ के वॉशरूम गई, तभी हमजा को इसकी चीख की आवाज आई। अक्सा के वहां से जाने के बाद अदील इसका पीछा कर रहा था। उसने देखा अक्सा इसी कैफे में दाखिल हो रही थी जहां उन दोनों की पहली मुलाकात हुई थी। वो गाड़ी में बैठे हुए ही अंदर देख रहा था, तभी अक्सा रिसेप्शन पे आके खड़ी हो जाती है। तो मतलब ये यहाँ काम करती है, अदील ने खुद से कहा। अदील गाड़ी से उतरकर कैफे में दाखिल हुआ। अक्सा ने उसे देख लिया था। हेलो सर, मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ? अक्सा ने अदील से पूछा। वो अभी इस पे गुस्सा नहीं कर सकती थी। एक ब्लैक काफी, अदील ने कुछ सोचते हुए बोला। ओके सर, अक्सा ने कहा। अदील वहां ही कुर्सी पे बैठ गया और अक्सा को देखने लगा। अक्सा को अदील के इस तरह देखने से उलझन हो रही थी। आपकी काफी? अदील काफी पीते वक्त अक्सा को मुसलसल देख रहा था। अदील ने जल्दी से काफी खत्म की और पैसे देकर चला गया।
अदील के जाने के बाद अकिस्सा ने सुकून का सांस लिया। हमजा जल्दी से वॉशरूम की तरफ बढ़ा। क्या हुआ पलवशा, तुम ठीक हो? हमजा ने परेशानी से पूछा। वो चुपकुल्ली पलवशा ने इशारे से बताते हुए कहा और हमजा के पीछे छप गई। हमजा ने चुपकुल्ली को वहां से किसी तरीके से भगाया। हमजा ने देखा पलवशा अभी भी इससे चिपकी हुई खड़ी थी। हमजा ने आहिस्ता से पलवशा पे हाथ रखा। रिलैक्स, पलवशा चली गई चुपकुल्ली। नहीं, वो वापस आ जाएगी। पलवशा ने हमजा की शर्ट को जोर से पकड़ा हुआ था और उसके सीने पे अपना सर रखा हुआ था। नहीं आएगी अब। हमजा को इसकी मासूमियत पे प्यार आ रहा था, लेकिन अचानक उसने पलवशा को जोर से पीछे धकेला। तुम क्या समझी इस तरह तुम मेरे करीब आ जाओगी? किसी भी गलत फहमी में नहीं रहना, हमजा ने चिल्लाते हुए कहा और वॉशरूम से निकल गया। पलवशा जो पहले ही डरी हुई थी मजीद डर गई। पलवशा जब फ्रेश हैकर बाहर आई तो उसने हमजा को चौकीदार से कहते हुए सुना, घर में अब मुझे कोई भी चुपकुल्ली नजर आई तो अच्छा नहीं होगा, और तुमसे जब मैंने कहा था मेरे वापस आने से पहले इस कमरे का वॉशरूम साफ होना चाहिए तो क्यों नहीं करवाया? हमजा जानता था पलवशा को कीड़ों और चुपकुल्ली से बहुत डर लगता है। सॉरी सर, करवाया था, शायद खिड़की खुली रह गई होगी। अच्छा अब जाओ यहां से। इसी वक्त पलवशा आई। आ गई तुम, अब जल्दी से खाना बनो, हमजा उसे कहते हुए टीवी ऑन करने लगा। जी। पलवशा किचन में चली गई। एक महीने बाद पलवशा को हमजा के चलाने और मारने की आदत हो गई थी। हमजा छोटी छोटी बात पर पलवशा को मारता था। पलवशा कहीं बाहर भी नहीं जाती थी, सिर्फ जो मासी काम करने आती थी इससे बात करती थी। हमजा ये बात नहीं जानता था कि पलवशा को तरकश जबान आती थी। पलवशा ने यह जबान शौकिया तौर पे सीखी थी। पलवशा हर वक्त अपने साथ अपने ड्रेस के जेब में अपना पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड रखती थी, क्योंकि उसे डर था कहीं हमजा ने उसे घर से निकाल दिया तो वो क्या करेगी। अदील रोज काफी पीने कैफे जाया करता था। इसकी और अकिस्सा की अब अच्छी दोस्ती हो गई थी। वो अक्सर इसी वक्त जाता था जब अकिस्सा की शिफ्ट खत्म होने में थोड़ा वक्त होता था और फिर वो अकिस्सा को उसके घर छोड़ते हुए अपने घर जाता था। एक दिन हमजा घर आया तो बहुत गुस्से में था। खाना खाते हुए वो अचानक से उठा। तुम्हें पता है खाने में नमक कम हो तो मैं नहीं खाता। वो जल्दी जल्दी में कम रह गया होगा। पलवशा ने पहली बार उसके गुस्सा करने पे जवाब दिया था। तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुमने मुझे जवाब दिया। हमजा ने इसे बालों से पकड़ते हुए बोला, आज मैं तुम्हें बताता हूं क्या हूं मैं। हमजा इसे बालों से खींचते हुए बाहर ले आया। निकलो मेरे घर से, हमजा चिल्लाते हुए बोला। हमजा मैं इस वक्त कहाँ जाऊंगी? पलवशा ने रोते हुए कहा। मेरी बिला से जहन्नम में जाओ, पर अब मैं तुम्हें और बर्दाश्त नहीं कर सकता। लेकिन बस निकलो अब। हमजा इसे बाहर की तरफ धक्का देते हुए अंदर चला गया और दरवाजा बंद कर दिया।
हमजा प्लीज दरवाज़ा खोली में कहाँ जागी पलवशा जोर जोर से दरवाज़ा के टिकटाती हुए बोल रही थी। पलवशा काफ़ी देर तक चलाती रही पर हमजा नहीं आया। वो वहीं बैठ गई और फजर का इंतज़ार करने लगी। फजर के वक्त वो उठकर चुपचाप वहां से चली गई। हमजा सुबह उठा तो रात वाला वाकया भूल चुका था। वो फ्रेश होके किचन में आया तो पलवशा वहां नहीं थी। वो समझा अभी तक नहीं उठी होगी। वो इसके कमरे में आया तो पलवशा वहां भी नहीं थी। हमजा वापस नीचे आ गया तो उसे पलवशा का कल्प नजर आया। वो सोचने लगा ये यहाँ क्यों गिरा हुआ है। फिर अचानक इसे रात वाला वाकया याद आया। ये क्या कर दिया मैंने, हमजा परेशानी से बोला और बाहर की तरफ भागा। हमजा ने बाहर आकर चौकीदार से पूछा, पलवशा कहाँ है? सर वो तो रात भर यही बैठी बार बार दरवाजा खटका रही थी, अब नहीं खोल रहे थे तो वो फजर के वक्त यहां से चली गई। क्या कहाँ गई वो? सर मुझे नहीं पता। उफ, किस तरफ गई थी वो? चौकीदार के बताने पर हमजा गली में आया और इस तरफ गया जहां चौकीदार ने बताया था, पर वहां कोई नहीं था। बर्क और अदील जल्दी से हमजा के घर पहुंचे। हमजा ने उन्हें कॉल करके बुलाया था। तो वापस कब आया? अदील ने पूछा। एक महीने पहले। का और ने हमें बताया भी नहीं, अदील ने नाराज होते हुए कहा। वो सब छोड़ ये बता इतनी जल्दी में क्यों बुलाया हमें, बर्क ने पूछा। हमजा एक महीने पहले से कर आज तक का सारा वाकया बता दिया। क्या? बर्क और अदील ने एक साथ हैरानी से चिल्लाते हुए कहा। इतना सब हो गया और तो अब बता रहा है, अदील ने जोर से बोला। यार वो छोड़, बता अब क्या करूं, कहां ढूंढो इसे? क्यों ढूंढना ही, अब चली गई ना वो, अब तुझे अब भी सुकून नहीं आया, बर्क ने गुस्से से कहा। इसे हमजा से ऐसी हरकत की उम्मीद नहीं थी। यार मुझे इससे मोहब्बत होने लगी थी, मैं बहुत खुश था। घर आते हुए मैंने सोचा था सब कुछ सही कर दूंगा, लेकिन रास्ते में मुझे जान मिल गया हमजा का यूनिवर्सिटी का दुश्मन। इस डे लड़ाई हो गई और फिर मैंने अपना सारा गुस्सा पलवशा पे निकाल दिया। यार अजीब है तो, बर्क और अदील ने साथ बोला। अब मैं कहाँ ढूंढूं इसे, मैं अब नहीं रह सकता उसके बगैर, हमजा ने रोते हुए कहा। तो फिक्र न कर, कुछ करते हैं और दुआ मांग अल्लाह से मिल जाएगी पलवशा, बर्क और अदील ने तसल्ली देते हुए कहा। इंशाअल्लाह, हमजा ने कहा। क्या हुआ, परेशान क्यों हो? अकिस्सा ने अदील को परेशान देखकर पूछा। अदील ने इसे सब बता दिया। वो ये तो बहुत बुरा हुआ, अकिस्सा ने कहा। हिमम, नाम क्या है इसका? पलवशा। अच्छा, मेरी एक दोस्त का नाम भी पलवशा है। अच्छा, कुछ पत्ता चला वैसे? अकिस्सा ने पूछा। नहीं, कुछ पत्ता नहीं चला, पत्ता नहीं कुहान गई, पूरा शहर देख लिया है।
कहीं इसे किसी ने अगवा तो नहीं कर लिया। अब क्या कह सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, अदील ने कहा। हिमम अकिस्सा खामोश हो गए। पलवशा को गए हुए एक महीना हो गया था, वो कहीं भी नहीं मिली थी। हमजा की हालत बहुत बुरी थी, वो बहुत पछता रहा था, इसे अपना होश नहीं था। बस सारा सारा दिन पलवशा के कमरे में बैठा रहता था। अदील और बर्क बहुत परेशान थे। अदील फिलहाल हमजा के घर रुका हुआ था, वही हमजा को खाना वगैरह खिलाता था। जब पाकिस्तान से कोई कॉल करता और पलवशा से बात करवाने का कहता तो हमजा कोई ना कोई बहाना बना के टाल देता, लेकिन वो सोचता कि अगर पलवशा ना मिली तो घर वालों को क्या जवाब देगा। यही सोचते सोचते वो सो जाता था। पलवशा घर से निकलते ही परेशान हो गई थी, अब कहाँ जाए वो। अभी वो यही सोचते हुए सड़क पे चल रही थी कि एक गाड़ी आए और इसमें से दो लोग निकले और पलवशा को बेहोश करके गाड़ी में डाल के के गई। इस वक्त कोई सड़क पर भी नहीं था। पलवशा की जब आंख खिली तो उसने खुद को एक आलीशान कमरे में पाया। पलवशा ने सबसे पहले अपना शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट चेक किया, वो महफूज था। जब पलवशा को हमजा ने निकाला था तो उसने चौकीदार से सुई धागा मंगवा के अपनी वो जेब जिसमें कार्ड वगैरह था ऐसे सी ली थी कि पत्ता ना चले। वो अभी सोच ही रही थी कि क्या हुआ था उसके साथ, तभी कमरे का दरवाज़ा खुला और एक लंबा सा आदमी अंदर दाखिल हुआ। होश आ गया तुम्हें, इस आदमी ने आराम से बोला। कौन हो तुम और मुझे क्यों लाए हो? पलवशा ने डरते हुए पूछा। मुझे पता था तुम जरूर पूछोगी, इसलिए बताता हूं तुम्हें। मैंने तुम्हें एयरपोर्ट पे देखा था और मुझे तुम पसंद आ गई थी, बस फिर मैंने तुम पे नजर रखना शुरू कर दी। वो जो मासी तुम्हारे घर में काम करती थी मैंने भेजी थी, मुझे जब भी वो बताती थी तुम्हारा शौहर बहुत मारता है तुम्हें, मेरा दिल चाहता था इसे मार डालूं पर मैं कत्ल नहीं कर सकता। इस दिन भी जब मुझे पता चला कि घर से निकाल दिया है तुम्हें, मैं वहीं आ गया था अपने आदमियों के साथ, ताकि जब तुम निकलो तो गलत हाथों में नहीं जाओ, और इसलिए मैं तुम्हें यहां ले आया। पलवशा सब हैरानी से सुन रही थी। अब तुम यहां ऐश करोगी, कोई तुम्हें कुछ नहीं कहेगा। प्लीज मुझे जाने दो, मैं यहां नहीं रह सकती। तुम कहाँ जाओगी? देखो हमारा निकाह हो जाएगा, फिर तो रह सकते हो ना तुम। मैं अभी भी बीवी हूं उसकी, मैं तुमसे निकाह नहीं करूंगी, पलवशा ने जोर से कहा। ठीक है, फिर यहां सड़ती रहूं जब तक तुम हाँ नहीं कहोगी, इस कमरे से बाहर नहीं निकल सकती। वो जोर से दरवाजा लॉक करते हुए चला गया। पलवशा जानती थी इसे बोलना फजूल है, तो खुद ही कुछ करना पड़ेगा निकलने के लिए। वो यही सोचते हुए कमरे का जायजा लेने लगी, तभी इसे खिड़की नजर आई। वो वहां जल्दी से आई तो देखा खिड़की खुली थी। इसने नीचे देखा तो ज्यादा ऊंचा नहीं था, तो उसने बिस्मिल्लाह पढ़ते हुए छलांग लगा दी और बाहर की तरफ भागी। वो अचानक रुक के सोचने लगी कि दरवाजे पे चौकीदार हो सकते हैं, इसलिए वो पीछे की दरवाजे की तरफ आ गई और उसके।
अंदाजे के मुताबिक वहां कोई नहीं था। उसने दरवाज़ा खोला जल्दी से और बाहर निकली। अभी वो थोड़ी दूर ही गई थी कि पीछे से इसे किसी ने पकड़ा और इसे बेहोश कर दिया। पलवशा को जब होश आया तो वो वहीं इस कमरे में थी और वो भी वहीं बैठा हुआ था। पलवशा को उठता देखकर वो भी सीधा हुआ। वैसे तुम तो बहुत चलिक निकली, मैं तुम्हें बेवकूफ समझा था। पलवशा खामोश थी। बोलो, बोलती क्यों नहीं हो? इसने पलवशा को जोर से तेपर लगाया और इसे मारने लगा। जब इसका गुस्सा निकल गया तो रुक गया। आइंदा अगर तुमने भागने की कोशिश की तो बहुत बुरा होगा, और वैसे भी अब नहीं भाग सकोगी, सारे रास्ते बंद हैं। वो कत्ती हुए कमरे से निकल गया और दरवाज़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोक कर दिया। पलवशा ने सोच लिया था वो यहाँ से किसी न किसी तरह निकल के रहेगी। वो यही सोचते हुए वॉशरूम आई तो उसे वहां खिड़की नजर आई जो इतनी बड़ी थी कि आराम से वहां से कोई भी निकल सकता था, पर इस खिड़की पे ताला लगा हुआ था। पलवशा की नजर नीचे गिरी हुई चाबी पे पड़ी जो लग रहा था लॉक करते वक्त गिरी होगी। उसने जल्दी से वो चाबी उठाई और वॉशरूम में ही छुपा दी। वो बाहर आकर पूरे तरतीब से प्लान सोचने लगी और इसी में वो सो गई। पलवशा की आंख खिली तो देखा वो बैठा हुआ था। पलवशा को अपने जख्म याद आ गए। पहले ही हमजा के मारने के जख्म सही नहीं हुए थे कि कल और जख्म आ गए थे। मैं तुमसे मुआफी मांगने आया था तो तुम सो रही थी, मैं तुम्हें नहीं मारना चाहता था, पर गुस्से में था। पलवशा खामोश रही। मैं अभी जा रहा हूं, शाम तक आऊंगा और शाम में मुझे तुम्हारा जवाब चाहिए। वो ये कहकर कमरे से चला गया। पलवशा खिड़की से इसे जाते हुए देखने लगे। जैसे ही वो गया पलोशी जल्दी से वॉशरूम की तरफ बढ़ी और चाबी निकाल कर लॉक खोला। वॉशरूम की खिड़की गिली में खिल रही थी। पलवशा ने वहां से छलांग लगाई और भागने लगी। तभी पीछे से दो आदमी इसके पीछे भागने लगे। वो उनसे काफी निकल चुकी थी। वो भागते भागते एक वीराने में आ गई थी। वो थक चुकी थी इन सब से भाग भाग के। वो रुक के अपने माजी के बारे में सोचने लगी, किया किया नहीं सह इसने, क्या वो भी कभी खुश हो पाएगी? पलवशा फिर से भागने लगी। तभी अचानक से पलवशा के सामने गाड़ी आ गई। अदील अपने फार्म हाउस जा रहा था। इस वक्त रोड खाली था तो अदील ने गाड़ी की रफ्तार तेज कर दी। तभी अचानक उसने देखा कि कोई भागते हुए आ रहा था। उसने जल्दी से ब्रेक लगाई और नीचे उतरा तो देखा एक लड़की बेहोश हो चुकी थी। पलवशा के जब गाड़ी बिल्कुल नजदीक आ गई तो वो डर से बेहोश हो गई थी। अदील ने इसे उठाया और अपने फार्म हाउस ले गया। अक्सा कैफे में काम कर रही थी। तभी अचानक से अदील आया। क्या हुआ, इतना घबराए हुए क्यों हो? अक्सा ने अदील को देख के पूछा। प्लीज तुम मेरे साथ जल्दी से चलो, मैं तुम्हें तफसील से गाड़ी में बताता हूं। अच्छा ठीक है, मैं आती हूं, तुम बाहर जाओ।
अदील गाड़ी में बैठा अकिस्सा का इंतजार कर रहा था। अकिस्सा जब गाड़ी में बैठ गई तो अदील ने गाड़ी स्टार्ट कर दी। अदील ने अकिस्सा को रात का सारा वाकया बता दिया। वो लोग जब फार्म हाउस पहुंचे तो अदील अकिस्सा को लेकर इस कमरे में आ गया जहां पलवशा बेहोश थी। अकिस्सा पलवशा को देखकर पहचान गई, ये तो मेरी दोस्त पलवशा है। ये क्या कह रही हो? हाँ सच में। पलवशा और अकिस्सा की दोस्ती इंस्टाग्राम पे हुई थी, इसलिए अकिस्सा ने इसे देखा हुआ था। लेकिन ये यहां कैसे? अकिस्सा ने सोचते हुए बोला। क्या मतलब? अदील ने पूछा। ये तो पाकिस्तान में रहती थी, कहीं ये वही पलवशा तो नहीं ही मेरे दोस्त हमजा की बीवी? अदील ने सोचते हुए बोला। तुम एक काम करो, इससे इसकी तस्वीर मंगवो, लेकिन बताना नहीं अभी। ठीक है। अदील हमजा को कॉल करने बाहर चला गया। हेलो हमजा, कैसा है यार? अदील ने कॉल रिसीव होते ही हमजा से पूछा। बस यार ठीक ही हूं। अच्छा यार जरा पलवशा भाभी की तस्वीर भेज। क्यों? मैं सोच रहा था कि क्या पत्ता अगर मुझे कहीं नजर आई और मैं पहचान नहीं सका तो। अच्छा सही है, भेजता हूं। अदील ने कॉल रख दी। हमजा ने तस्वीर भेज दी थी। अदील ने जब देखा तो वो वही पलवशा थी। अदील जल्दी से अकिस्सा के पास आया और इसे बताया, तुम्हारा दोस्त इतना जालिम है, देखो क्या हाल किया है इसने पलवशा का। अकिस्सा रोते हुए बोली, मेरे ख्याल से हमें हमजा को बता देना चाहिए। अदील ने कहा। नहीं पलवशा जब तक होश में नहीं आ जाती तब तक ना। अकिस्सा ने कहा। ठीक है, अदील कहते हुए डॉक्टर को कॉल करने बाहर चला गया। डॉक्टर के जाने के एक घंटे बाद पलवशा होश में आई। पलवशा की जब आंख खुली इसे समझ नहीं आ रहा था वो कहाँ है। इसने जूद को पलंग पे देखा तो समझी शायद इस आदमी ने इसे वापस पकड़ लिया है। वो उठी तो इसकी नजर अकिस्सा पे पड़ी। अकिस्सा ने जब पलवशा को उठते देखा तो उसके पास आ गई। मैं यहां कैसे आई? पलवशा ने अकिस्सा से पूछा। अकिस्सा ने इसे सब बता दिया और पलवशा अकिस्सा की गिले लगकर रोने लगी। देखो तुम रू नहीं, अब तुम महफूज हुआ। अकिस्सा ने इसे चुप कराते हुए बोला। तभी अदील कमरे में आया। शुक्र है अल्लाह का आपको होश आ गया, अब आप बताएं आपके साथ हुआ किया था? हमजा के घर से निकलने के बाद अदील ने पूछा। पलवशा ने सारा वाकया बता दिया। पलवशा बता के रोने लगी। अकिस्सा ने उसे गिले लगा लिया। आप रोए नहीं, हमजा मेरा दोस्त है, मैं आपको ले जाऊंगा, वो आपके जाने के बाद से बहुत परेशान है, बदल गया है वो। अदील ने कहा। नहीं मैं अद के पास नहीं जाऊंगी, पलवशा ने कहा। मगर अभी अदील बोलने ही लगा था कि अकिस्सा ने बात काट दी और कहा, वो कह रही है इसे नहीं जाना तो कोई जबरदस्ती नहीं।
ठीक है, लेकिन मैं उन्हें अपने घर नहीं ले जा सकता। आप मुझे प्लीज पाकिस्तान भेज दें, मेरे पास अपना पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड है, पलवशा ने हमजा से कहा। ठीक है, आपको जैसा ठीक लगे, और प्लीज हमजा को नहीं बताना आप। ठीक है, आप बेफिक्र हो जाएं। अक्सा तुम यहीं रुको, मैं आता हूं, अदील कहते हुए बाहर चला गया। रात में अदील आया तो इसने पलवशा की टिकट करवा दी थी। वो पलवशा के कमरे में आया। अक्सा और पलवशा बातें कर रही थीं। मैंने आपकी टिकट करवा दी, इमरजेंसी में आपकी रात बारह बजे की फ्लाइट है, अदील ने पलवशा को बोला। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया ना कहीं आपको बहन समझ के किया है, पलवशा मिस करा दी। अकिस्सा और अदील उसे एयरपोर्ट छोड़ने आए थे। वो जहाज में आके बैठ गए थी। वो वापस कराची अपने घर जा रही थी, इसलिए थोड़ी पुरसुकून थी। पलवशा ने एयरपोर्ट के बाहर से टैक्सी करवाई और एड्रेस बता के बैठ गई। वो आधे घंटे के बाद अपने घर के बाहर थी। इसने किराया दिया, अदील ने कुछ पैसे दिए थे इसे, और अंदर की तरफ बढ़ गई। अंदर जाकर उसने दरवाजे की बैल बजाई। अलीना बेगम ने दरवाजा खोला तो पलवशा को देखकर हैरान हो गई। अलीना बेगम पलवशा को अंदर लेकर आई। सब बाहर लान में ही बैठे हुए थे। पलवशा बेटा, तुम और हमजा कहाँ हैं? आलिया ने पलवशा को देखते हुए हैरानी से पूछा। पलवशा ने कुछ नहीं कहा और आलिया के गिले लग के रोने लगी। बेटा रो क्यों रही हो, बतो तो क्या हुआ है? मार ने पलवशा से पूछा। सारे घर वाले परेशान हो चुके थे। वो पलवशा कहते हुए बेहोश हो गई। पलवशा को जब होश आया तो वो अपने मामा बाबा के कमरे में थी और सब वही बैठे थे। बेटा तुम ठीक हो, हमें बतो क्या हुआ है? लीना बेगम ने पलवशा को होश में आते देखकर कहा। पलवशा अब नॉर्मल थी। पलवशा ने सबके सामने शुरू से लेकर आखिर तक सारी कहानी बता दी। क्या इतना सब हो गया और हमजा ने हमें बताया भी नहीं? तुम एक महीने से घर पे नहीं थी और जब हम कॉल करते थे तो हमजा कहता था कि तुम कोई काम कर रही हो, असो रही हो। अलीना बेगम ने हैरानी से कहा। आलिया बेगम रो रही थी। आलिया नहीं रू, अब पलवशा हमारे पास है महफूज, अमार ना आलिया को हौसला देते हो कहा। बेटा हमें मुआफ कर दो, हमारे बेटे की वजह से ये सब हुआ, अलीना और हारिस ने पलवशा से कहा। नहीं, आप लोग मुआफी नहीं मांगे, आपकी कोई गलती नहीं है। पलवशा बेटा, अब तुम जो फैसला करोगी हम तुम्हारे साथ हैं, हारिस ने पलवशा के सर पे हाथ रखते हुए कहा। मैं अभी कोई फैसला नहीं कर सकती, मुझे थोड़ा वक्त चाहिए। ठीक है, तुम्हें जितना वक्त चाहिए तुम ले लो, हम तुम्हारे साथ हैं, अलीना ने कहा। पलवशा निदा के साथ अपने कमरे में आ गई। हारिस ने पलवशा के जाने के बाद हमजा को कॉल करके जल्द अज जल्द कराची आने का कह दिया था। हमजा अपनी पैकिंग कर रहा था जब अदील और बर्क उसके कमरे में दाखिल हुए। कहाँ जा रहे हो? बर्क और अदील ने हमजा को पैकिंग करते हुए देख के पूछा। पाकिस्तान। और पलवशा? बर्क ने पूछा।
कब तक छिपाऊंगा घर वालों से, इसलिए जा रहा हूं। चलो ठीक है, अपना ख्याल रखना, बर्क ने कहा। तुम लोग बैठो, मैं आता हूं, हमजा बर्क और अदील से कहते हुए बाहर चला गया। हमजा के जाने के बाद अदील ने बर्क को सब बता दिया। तो पलवशा पाकिस्तान में है, तुम हमजा को बता दो। नहीं, मुझे पलवशा ने मना किया है, मैं नहीं बता सकता। चलो ठीक है, वैसे भी वो जा ही रहा है अब। हिमम। बर्क और अदील दोनों उठकर हमजा के पास ले गए। हमजा दो दिन बाद पाकिस्तान आ गया था। घर में दाखिल होते हुए उसे ऐसा महसूस हुआ पलवशा यहीं है। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है पलवशा यहाँ है, मेरा वहम होगा, हमजा ने दिल में सोचा। हमजा जब अंदर दाखिल हुआ तो सब लान में ही बैठे हुए थे इसके इंतजार में। अस्सलाम अलैकुम, हमजा ने सबको सलाम किया। वेलकम इस्लाम। हमजा, पलवशा कहाँ है? अलीना ने हमजा से पूछा। वो अभी हमजा बोलने ही लगा था कि हारिस ने उसे जोर से थप्पड़ मारा। तुमसे हमें ये उम्मीद नहीं थी, अलीना और हारिस ने हमजा से कहा। बाकी सब चुप बैठे हुए थे। आप लोग प्लीज मेरी बात सुने। बस कोई बात नहीं, अभी तुम अपने कमरे में जाओ, शाम को फैसला होगा, हारिस ने गुस्से से कहा। हमजा अपने कमरे में चला गया। पलवशा ये सब अपने कमरे की खिड़की से देख रही थी। शाम के वक्त सब हॉल में जमा थे, पलवशा भी वही बैठी थी। हमजा नीचे आया तो पलवशा को देखकर जल्दी से इसके तरफ बढ़ा। पलवशा, हारिस ने हमजा को रोक दिया और सोफे पे बैठने का इशारा किया। हाँ पलवशा बेटा, तुम अपना फैसला बतो, हारिस ने पलवशा से कहा। मुझे तलाक चाहिए। हमजा ने हैरानी से पलवशा को देखा। देखिए, मुझसे गलती हो गई, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। पलवशा प्लीज तुम समझो, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, मुझे मुआफ कर दो, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, हमजा ने पलवशा के सामने हाथ जोड़ते हुए कहा। अब इसका कोई फायदा नहीं है हमजा, पलवशा ने हमजा से कहा। मैं तुम्हें तलाक नहीं दूंगा। ठीक है, फिर मैं खुल का केस करूंगी, पलवशा कहते हुए वहां से उठकर चली गई। हमजा बेबसी से इसे देखता रह गया। बाबा, मामा, चाचू, चाची प्लीज अब पलवशा को समझाई में नहीं रह सकता इसके बगैर। बेटा तुम्हें जो करना है दो दिन में कर लो, दो दिन में अगर तुम उसे नहीं मिना सके तो तुम्हें पलवशा को तलाक देनी होगी। ठीक है, हमजा कत्ती हुए अपने कमरे में चला गया। कमरे में आके हमजा पलवशा को मनाने का तरीका सोचने लगा। रात के वक्त हमजा छत पर चला आया। इसे कमरे में घबराहट हो रही थी। पलवशा भी छत पर ही थी। हमजा पलवशा को देखकर इसके पास आ गया। पलवशा, पलवशा हमजा को देखकर वहां से जाने लगी। हमजा ने इसका हाथ पकड़कर उसे रोक लिया। प्लीज मेरी बात सुन लो, मुझे आपकी कोई बात नहीं सुननी, हाथ छोड़ी मेरा। पलवशा एक बार बात सुन लो फिर चली जाना। बोले पलवशा, मुझे तुम्हारे जाने के बाद एहसास हुआ मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता, मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है। इस दिन में जब घर आ रहा था तो बहुत खुश था कि आज तुमसे मुआफ़ी मांग लूंगा। पलवशा, मुझे तुम्हारे जाने के बाद एहसास हुआ मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता, मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है। इस दिन में जब घर आ रहा था तो बहुत खुश था कि आज तुमसे मुआफ़ी मांग लूंगा, लेकिन रास्ते में मुझे मेरा पुराना दुश्मन मिल गया और इससे थोड़ी सी बहस हो गई और घर आके सारा गुस्सा मैंने तुम पे निकाल दिया। जीम से तुम गई थी मेरी जिंदगी जैसे ख़त्म हो गई थी। सारा सारा दिन तुम्हारे कमरे में बैठा रहता था, बस तुम्हें ही याद करता था। मैंने तुम्हें हर जगह ढूंढा मगर तुम नहीं मिली। प्लीज मुझे मुआफ़ कर दो, मैं वादा करता हूँ अब तुम्हें खुश रखूंगा और बहुत प्यार दूंगा, प्लीज मुझे मुआफ़ कर दो। हमजा ने रोते हुए पलवशा से कहा। पलवशा कुछ नहीं बोली और अपना हाथ छड़ाकर वहां से अपने कमरे में चली आई। कमरे में आकर पलवशा ने रोना शुरू कर दिया। मैं कैसे बताऊं आपको कि मैं कितनी मोहब्बत करती हूं, अब से जब से निकाह हुआ था तब से करती हूं, आपके सारे जुल्म भी इसलिए बर्दाश्त किए मैंने, लेकिन अब हमारा अलग होना ही बेहतर है, मैं मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकती। अब पलवशा दिल में सोचते हुए रो रही थी। पलवशा की रोते हुए ही आंख लग गई। पलवशा के आंख फजर के वक्त फोन की बैल से खिली। पलवशा ने कॉल रिसीव की तो जो उसे खबर सुनाई गई, इस सुनकर पलवशा के हाथ से मोबाइल गिर गया और पलवशा भागकर अपने मामा बाबा के कमरे की तरफ गई। बेटा तुम इस वक्त सब ठीक है? अमार ने पलवशा को इस वक्त कमरे में आते देखकर कहा। वो हमजा का एक्सीडेंट। पलवशा इतना कहकर रोने लग गई। सब फजर के लिए उठे हुए थे तो जाग रहे थे। सब जल्दी से अस्पताल गए। पलवशा का रो रो कर बुरा हाल था। रात में जब पलवशा अपने कमरे में चली गई थी तो हमजा गाड़ी लेकर बाहर निकल गया था। वो बहुत तेज ड्राइविंग कर रहा था, तभी अचानक से सामने से एक ट्रक आ गया और हमजा की गाड़ी इससे टकरा गई। हमजा का ऑपरेशन चल रहा था। पलवशा मुसलसल हमजा के लिए दुआ कर रही थी, तभी डॉक्टर बाहर आए। डॉक्टर कैसा है मेरा बेटा? हारिस ने डॉक्टर को निकलते हुए देखकर कहा। उनके सर पे बहुत गहरा जख्म आया है, अगर दोपहर तक इनको होश ना आया तो ये कोमा में जा सकते हैं। पलवशा ये सुनकर वही जमीन पे बैठ गई। एक घंटे बाद डॉक्टर ने हमजा को देखने की इजाजत दे दी। पलवशा सबके देखने की बात गई। हमजा के सर पे पट्टी बंधी हुई थी। पलवशा ने हमजा का हाथ पकड़ लिया।
हमजा प्लीज अब वापस आ जाए, अब जैसा कहेंगे वो करूंगी, आपके जुल्म भी बर्दाश्त कर लूंगी, अब बस वापस आ जाए, मैंने आपको मुआफ कर दिया, हम नए सिरे से जिंदगी शुरू करेंगे। पलवशा ने हमजा के हाथ पर सर रख लिया और रोने लग गई। पलवशा नर्स के कहने पर बाहर आ गई और नफल अदा करने चली गई। हमजा को दो घंटे बाद होश आया। सब एक एक करके हमजा से मिले। पलवशा सबसे आखिर में गई। हमजा, पलवशा ने पुकारा। हमजा ने आंखें खोल दी। मुझे मुआफ कर दे, पलवशा ने रोते हुए कहा। तुमने मुझे मुआफ कर दिया? हमजा ने आसित्ता से पूछा। पलवशा ने इस बात में सर हिलाया। बस फिर उन बातों को भूल जाओ और रोना बंद करो, हमजा ने कहा। जी, पलवशा ने आंसू साफ करते हुए मुस्करा कर कहा। आज पलवशा और हमजा का छोटा सा वलीमे का फंक्शन था। वो दोनों बहुत खुश थे और सबका साथ इस्तकबाल कर रहे थे। पलवशा स्टेज पे बैठी थी, तभी हाल की सारी लाइट्स बंद हो गई और फ्लोर के बीच में एक सपोर्ट लाइट जली जिसमें हमजा खड़ा था। हमजा ने पलवशा की तरफ अपना हाथ बढ़ाया। पलवशा का हाथ थाम कर हमजा इसे फ्लोर पे ले आया। मुझे डांस नहीं आता, पलवशा ने कहा। मेरी आंखों में देखो और मुझे फॉलो करो, हमजा ने कहा। साथ ही गाना स्टार्ट हुआ और दोनों ने डांस स्टार्ट किया। I found a girl for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl. Beautiful and sweet. I never knew you were someone waiting for me. Cause we were just kids when we fell in love. Not knowing what it was. I will not give you up this time. Palwasha और हमजा डांस कर रहे थे। पलवशा और हमजा ने डांस खत्म किया तो सब ने उनके लिए तालियां बजाई। कैसा लगा सरप्राइज? हमजा ने पलवशा से पूछा। बहुत अच्छा, पलवशा ने कहा। पलवशा और हमजा स्टेज पे बैठे थे, तभी हमजा की नजर सामने अदील और बर्क पे पड़ी जो स्टेज पे ही आ रहे थे। बर्क के साथ कौसर भी थी। तुम लोग यहां कैसे? हमजा ने कहा। बस दोस्त ने तो बुलाया नहीं, हम खुद ही आ गए, बर्क ने कहा। मैं तो भाभी के बुलाने पे आया हूं, वरना तुम तो भूल ही गए थे, अदील ने कहा। तुम और पलवशा एक दूसरे से राब्ते में कैसे? हमजा ने पूछा। वो सब छोड़, लंबी कहानी है, अभी पहले तस्वीरें के चौथी हैं, अदील ने कहा। सब ने साथ तस्वीर खिंचवाई। फंक्शन में सब ने बहुत एंजॉय किया और फंक्शन खत्म होते ही सब घर चले गए। तीन महीने बाद अदील ने आज सबको इनवाइट किया हुआ था। आज वो अकिस्सा को प्रपोज करने वाला था। अकिस्सा जब रेस्टोरेंट में दाखिल हुई तो वहां का माहौल देखकर हैरान हो गई। वो रेस्टोरेंट एक पहाड़ी पर था जहां से शहर का मंजर बहुत खूबसूरत नजर आता था।
अदील ने पूरे फ्लोर मोमबत्तियों से अकिस्सा लिखा था और फूल की पत्तियां फ्लोर के इस हिस्से पे थी जहां पे अकिस्सा चल के आती और इसी फूल की पत्तियों से दिल बनाया हुआ था और इस पूरे हिस्से को फेरी लॉट से डेकोरेट किया हुआ था। ये बहुत खूबसूरत लग रहा था। अकिस्सा ने सामने देखा अदील खड़ा था। अकिस्सा फूल की पत्तियों पे चलकर अदील के सामने आकर खड़ी हो गई थी। अदील ने बोलना शुरू किया, आज से चार महीने पहले मैं पहली बार तुमसे मिला था, हमारी टुकर हुई थी कैफे में और मुझे से पहली नज़र में प्यार हो गया था। फिर तुमसे अगली मुलाकात तुम्हारी यूनिवर्सिटी में हुई थी और फिर हम दोस्त बन गए थे। तुम ये बात नहीं जानती थी कि मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करता हूँ। मैं सही वक्त का इंतज़ार करता रहा था कि तुम मुझे जान सको सही से, ताकि तुम्हें फैसला लेने में मुश्किल ना हो। उन चार महीनों में जितना मैं तुम्हें जान पाया हूँ, तुम बिल्कुल वैसी हो जैसा मैं चाहता था। मैं तुमसे वादा करता हूँ कि हमेशा तुम्हें खुश रखूंगा और हर चीज़ में साथ दूंगा। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? अकिस्सा ने इस बात में सर हिलाया और अदील ने इसके हाथ में अंगूठी पहना दी और पलवशा हमजा और कौसर बर्क ने इनको मुबारकबाद दी। अदील और अकिस्सा आज बहुत खुश थे। दो साल बाद आज मनाल की सालगिरह थी और वो बहुत खुश थी क्योंकि इसके दोस्त अरहम और अरसल आ रहे थे और उसकी कजिन मानूर भी। पलवशा और हमजा की एक बेटी थी मनाल अदील और अकिस्सा का बेटा था अरहम और बर्क और कौसर का बेटा था अरसल। निदा की शादी आसिम से हो गई थी और अल्लाह ने उन्हें एक बेटी से नवाजा था जिसका नाम मानूर था। पापा मेरा गिफ्ट कहाँ है? वो तो मैं भूल गया, हमजा ने मनाल को तंग करते हुए कहा। मामा देखें पापा मेरा गिफ्ट नहीं लाए। मामा की जान ऐसा यूं सकता है पापा आपका गिफ्ट ना लाए, वहां देखो। हमजा पीछे हाथ में एक बड़ी से डोल लेकर खड़ा था। वाह पापा ये कितनी बड़ी है, I love you पापा, I love you to मेरी जान। पलवशा मुस्कुरा कर दोनों को देख रही थी और इसी तरह हंसते मुस्कुराने की दुआ कर रही थी। अगर आपको novel पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।